हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की video में मैं आपको बताने वाला हूं pest control के बारे में और स्पेशली आज की video में मैं डिस्कस करने वाला हूं माइस और रैट्स को आप किस प्रकार से अपने घर से दूर रख सकते हैं इस टॉपिक पे, क्योंकि आज के समय में सिर्फ हाइजीन इशू को लेकर के ही नहीं बल्कि हेल्थ इश्यूज को भी अगर आप ध्यान में रखेंगे तो चूहों से आज के समय में कई प्रकार की बीमारी बहुत ही आसानी से लोगों में म्यूटेट कर जाती है और इसके बाद चूहे घर के सामान तो बर्बाद करते ही हैं। और अगर आपके घर में चूहे ज्यादा मात्रा में घूमते हैं तो इससे एक डर हमेशा होता है, खासकर गर्मी के महीने में, कि चूहों की लाग की वजह से घर में अक्सर सांप भी घुस आते हैं। वैसे सांपों को घर से दूर भगाने के लिए हमारे चैनल पे ऑलरेडी एक video है जिसमें हमने बताया है कि ऐसी कौन सी केमिकल है जिसका यूज आप किस तरह से करेंगे जिससे आपके घर में सांप कभी नहीं आएगा। और अगर कभी आपके घर में सांप निकल भी जाए तो उस केमिकल का आप किस तरह से यूज करेंगे जिससे वो सांप अपने आप ही आपके घर से दूर निकल जाएगा। तो इन दोनों ही टॉपिक्स पे हमारे चैनल पे अलग-अलग दो वीडियोस हैं, जिस video का लिंक भी मैं नीचे video के डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं और ऊपर आई बटन में मैं दे दूंगा, वहां से भी आप इस video को चेक कर सकते हैं। वैसे आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप चूहों को अपने घर से दूर रख सकते हैं और इसके लिए मैं आपको कुछ बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडीज बताऊंगा, साथ ही मैं आपको कुछ केमिकल्स भी बताऊंगा, इसके अलावा मैं आपको कुछ मेडिसिन्स बताऊंगा और साथ ही मैं आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एडेप्टर्स के भी बारे में बताऊंगा। वैसे अक्सर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एडेप्टर्स को लेकर लोगों के मन में कई तरह के सवाल होते हैं क्योंकि इनके रिजल्ट उतने अच्छे नहीं होते, लेकिन आज की इस video में मैं आपको एक बहुत ही इफेक्टिव इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एडेप्टर के बारे में भी बताऊंगा जिसका रिजल्ट अगर आप देखें तो 100% होगा। और इस video में डिस्कस किए इतने सारे ट्रिक्स में से अगर कोई एक ट्रिक भी आप अपनाते हैं तो यकीन मानिए आपके घर में चूहे कभी नहीं आएंगे। तो इस टॉपिक पे पूरी इंफॉर्मेशन पाने के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस video को बहुत ही ध्यान से अंत तक जरूर देखें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इस video के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और साथ ही बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें ताकि इसी प्रकार से ज्ञानवर्धक और हेल्थ से रिलेटेड मेरे चैनल पे आने वाली किसी भी video का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इंडियन घरों में अगर हम चूहों की बात करें तो ज्यादातर घर ऐसे होते हैं जिनके घर में चूहे होते ही हैं और इससे लोग काफी परेशान भी होते हैं। और अगर आज के प्रोस्पेक्टिव में मैं अगर बात करूं तो प्लेग और कई सारी ऐसी बीमारियां हैं जो चूहों से इंसानों में बहुत ही जल्दी म्यूटेट कर जाती है। और चूहों को भगाने के लिए आप कितने प्रकार की जतन करते हैं ये तो आप अच्छी तरीके से जानते हैं। इसके लिए कई लोग माइस ट्रैप तो कई लोग ग्लू सीट का भी यूज करते हैं, कई तरीके की मेडिसिन्स आप घर के कोने में डालते हैं, लेकिन इन सभी मेडिसिन्स का एक डर हमेशा बना रहता है कि घर में किसी बच्चे को ये मेडिसिन किसी प्रकार से हार्म ना करे।
तो अभी इस video में मैं दो होम रेमेडीज बताने वाला हूं। उन दोनों ही होम रेमेडीज में से अगर किसी भी होम रेमेडीज को आप अपनाते हैं तो आपके घर से चूहे दूर भाग जाएंगे। उनमें से पहला है मिर्ची पाउडर का यूज करना। इसके लिए आप लगभग दो से ढाई सौ ग्राम प्योर मिर्ची पाउडर ले लें और उसको आप अपने रेसिडेंस के चारों तरफ छिड़काव करा दें। आप चाहें तो इसको अपने घर में भी छिड़काव करा सकते हैं। हालांकि इस मिर्ची पाउडर का एक साइड इफेक्ट ये होता है कि इससे बहुत ही तेज झांस आती है, जिसकी वजह से आप इसको अपने घर में छिड़काव नहीं करा पाएंगे। तो इसलिए आप ये ट्रिक अपने गोडाउन्स, वेयर हाउस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इससे इसकी महक से ही चूहे दूर भाग जाएंगे और जो चूहे इस मिर्ची पाउडर की टेस्ट करते हैं उनके शरीर में एक बर्निंग सेंसेशन होता है, जिसकी वजह से चूहे हमेशा ओपन फील्ड में भागना चाहते हैं। तो इससे एक फायदा ये होता है कि चूहे आपके घर में नहीं मरेंगे। हालांकि इस ट्रिक का अभी जो मैंने साइड इफेक्ट बताया उसको ध्यान में रखकर ही आप इस ट्रिक को अपनाएं। तो मिर्ची पाउडर का अगर आप अपने घर में छिड़काव कराते हैं तो इससे आपके घर से चूहे 20 से 25 दिन तक दूर रहेंगे। ये तो हो गई होम रेमेडीज की बात। अब एक केमिकल की बात कर लेते हैं जिसका यूज करने से चूहे आपके घर में तो क्या आपके घर के आसपास भी नहीं आएंगे। तो चलिए अब मैं उस केमिकल का पूरी तरीके से यूज करने का प्रोसेस आपको बता देता हूं। तो इसके लिए जो सबसे पहले आपको लेना है वो है अमोनिया। ये हमारे पास केमिकल इंडस्ट्री में यूज की जाने वाली अमोनिया की बोतल है। तो इसके लिए आपको लगभग 100 ग्राम अमोनिया लेना है, जो आप किसी भी मेजरिंग जार से मेजर करके रख सकते हैं। हालांकि ये कप 200 ml का है तो मैं अंदाज से हाफ कप अमोनिया ले लेता हूं जो 100 ग्राम के बराबर होगा। तो ये हमने 100 ग्राम अमोनिया एक जार में ले लिया है। मैं आपको अभी उस जार में टोटल ही केमिकल मिलाकर बता देता हूं। इसके बाद आपको उस जार में लगभग 200 ml water मिलाना है। पानी को मिलाने के लिए आप कोशिश करें कि ये प्योर वाटर हो, क्योंकि कई बार अगर आप हैंडपंप का या फिर कॉन्टामिनेटेड वाटर मिलाते हैं तो वो बहुत ही जल्दी खराब हो जाती है, जिससे 2 से 3 दिनों में ही स्मेल आने लगेगी। तो इसके लिए आप कोशिश करें कि आप उसमें आरओ का वाटर मिलाएं। तो ये मैं 200 ml water ले लेता हूं। तो इस जार में अभी जैसा आपने देखा कि हमने 100 ml अमोनिया मिलाया है और इसमें 200 ml वाटर मिलाया है। इसके बाद आप लगभग 2 टीस्पून इसमें सर्फ मिला दें, जो आप किसी भी कंपनी का डिटर्जेंट मिला सकते हैं। तो इस तरह से आप 2 टीस्पून फुल करके आप सर्फ मिला दें और उसके बाद आप इस सॉल्यूशन को अच्छी तरीके से शेक कर लें। ऐसा करते वक्त आप एक चीज का ध्यान रखें कि आप अपने हाथ में ग्लव्स का यूज जरूर करें, क्योंकि ये अमोनिया आपके हाथों पे भी आ सकती है, जिससे कुछ प्रकार के रैशेज या फिर स्किन इन्फेक्शन हो सकते हैं। हालांकि मैं इसको अभी पूरे केयर से यूज कर रहा हूं। ऐसा करने के बाद आप इस सॉल्यूशन को 5 मिनट के लिए छोड़ दें।
और फिर इसके बाद आपके घर में जो भी स्प्रेयर वाली जार है, चाहे वो किसी ऑयल की बोतल हो या फिर कोई शैम्पू की बोतल हो, उसमें ये सॉल्यूशन को भर के और आप अच्छी तरीके से अपने घर के अलग-अलग कोने-कोने में इसकी छिड़काव करा दें। ऐसा करने से ही आपके घर से चूहे भाग जाएंगे और अगर कोई चूहा उसको टेस्ट करता भी है तो वो आपके घर से दूर जाकर मर जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि अमोनिया की स्मेल थोड़ी हार्ड होती है, जिसकी वजह से चूहे आपके घर के आसपास भी नहीं आएंगे। तो इसके लिए आप इस केमिकल का छिड़काव अपने घर के चारों तरफ यानी बाउंड्री के आसपास में भी करा सकते हैं, जिससे चूहे आपके घर के अंदर तो क्या, घर के आसपास भी नजर नहीं पड़ेंगे। और इस केमिकल का इफेक्ट लॉन्ग टर्म तक रखने के लिए आप इस सॉल्यूशन को 50-50 ग्राम की जार में लेकर घर के अलग-अलग कोने में डाल दें, जिसकी स्मेल से चूहे आपके घर में बहुत लंबे समय तक नहीं आएंगे। वैसे तो अमोनिया आपको किसी भी अच्छे केमिकल स्टोर पे मिल जाएगा, लेकिन अगर आपको लेने में परेशानी हो तो मैं इसको ऑनलाइन परचेज करने का लिंक video के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं, वहां से भी आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप रोडेंटिसाइड्स यानी चूहों को अपने घर से दूर भगाने के लिए किसी मेडिसिन के यूज करने का तरीका जानना चाहते हैं तो उसके लिए मैं आपको एक मेडिसिन सजेस्ट करूंगा, वो है rat repellents. क्योंकि अक्सर लोग कई बार अपने घर में चूहों को दूर भगाने के लिए किसी गोली का, किसी पाउडर्स का, किसी लिक्विड्स का यूज करते हैं, लेकिन मन में एक डर हमेशा बना रहता है कि गलती से घर में जो छोटे बच्चे हैं उनको छू ना दें, गलती से उसे निगल ना जाएं। लेकिन इस rat repellent का डिजाइन कुछ इस तरीके से किया गया है जिससे आप इन सभी बातों से बिल्कुल निश्चिंत रहेंगे। इसको यूज करने के लिए आपको इस rat repellent की डब्बे की ऊपर की रैपर्स को बिल्कुल टीयर करके हटा देना है, यानी कि उसके लेबल को फाड़ कर हटा देना है और उसके बाद आप इस डब्बे को घर के किसी भी कोने में डाल दें। और ये बिल्कुल सेफर तरीका है क्योंकि आप इस डब्बे को किसी भी ऐसे कोने में डाल सकते हैं जो बच्चों की रीच से दूर हो। और इस pest control medicine की स्मेल से ही आपके घर में चूहे नहीं आएंगे। वैसे इसका डिजाइन कार इंजन को ध्यान में रखकर किया गया है, क्योंकि कई लोगों की शिकायत होती है कि उनके कार के इंजन्स में भी, बोनेट्स में भी चूहे घुस जाते हैं। तो इसके लिए इसकी डब्बे के साथ एक स्ट्रिप भी दी गई होती है, जिसको इस डब्बे की होल में फंसाकर इसको कार के बोनेट्स में अच्छी तरीके से रैप कर दी जाती है। तो अगर आप इस मेडिसिन को अपने फोर व्हीलर्स में या फिर अगर अपने घर में भी यूज करना चाहते हैं तो आप इस स्ट्रिप के सहारे अपने घर के किसी भी कोने में रैप कर सकते हैं। अगर मैं इस मेडिसिन की ड्यूरेबिलिटी की बात करूं तो ये मेडिसिन का एक बार रैप करने के बाद 20 से 25 दिन तक काफी इफेक्टिव रिजल्ट रहता है, जिससे आपके घर में चूहे नहीं आएंगे। इसके अलावा चूहों को घर से दूर भगाने के लिए मार्केट में एक डिवाइस भी बहुत प्रचलित है, उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एडेप्टर्स। तो इसके लिए आज की इस video में मैं आपको एक डिवाइस सजेस्ट करूंगा जिसका रिजल्ट 100% होगा।
और ये डिवाइस है Pestrol. ये एक ऑस्ट्रेलिया की कंपनी है जो इस Pestrol को डिजाइन करती है और इंडिया में इसकी काफी डिमांड्स हैं। ये Pestrol एडेप्टर तीन टेक्नोलॉजीज पे काम करती है, जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, अल्ट्रासोनिक और आयोनिक। इस एडेप्टर का यूज करने से आप एक चीज से बिल्कुल निश्चिंत रह सकते हैं कि इसके लिए ना ही तो आपको किसी मेडिसिन की जरूरत होगी, ना ही किसी केमिकल की, ना किसी पाउडर की, क्योंकि घर में अक्सर बच्चे होते हैं जिसको लेकर पेरेंट्स के मन में डाउट्स बना रहता है। तो इसके लिए आप इस एडेप्टर को किसी भी बोर्ड में प्लग करके छोड़ सकते हैं। इसमें से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन निकलती है जिससे चूहे आपके घर के आसपास भी नहीं आएंगे। इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एडेप्टर का यूज कर सकते हैं और इसका रिजल्ट भी बहुत ही अच्छा मिलता है। तो अभी मैंने इस video में चूहों को अपने घर से दूर भगाने के लिए जितने सारे टिप्स बताए हैं उनमें से अगर किसी एक टिप्स को भी आप फॉलो करते हैं तो यकीन मानिए चूहे आपके घर के आसपास भी नहीं आएंगे। और आप अपने कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग इन सभी टिप्स में से किसी भी एक टिप को आप अपना सकते हैं। वैसे अगर आप इस rat repellent medicine का या फिर Pestrol एडेप्टर का अगर आप ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो इसके लिए आप video के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर सकते हैं और वहां से भी आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। वैसे इस video में बताई सारे टिप्स में से आपके लिए कौन सा टिप सबसे कन्वीनियंट लगा ये आप हमें video के नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। वैसे अगर आप किसी और रेप्टाइल्स को अपने घर से दूर भगाने के लिए pest control के बारे में जानना चाहते हैं तो इसके लिए भी आप हमें video के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी कोई और हेल्थ इशू है तो इस बारे में भी आप हमें मेल्स करके इंस्टाग्राम पे मैसेजेस से लिख सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आज की हमारी ये video आपको काफी अच्छी लगी होगी। अगर आज की हमारी ये video अच्छी लगी है तो इस video को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि इस बारे में उन्हें भी कंप्लीट नॉलेज हो सके। और अगर आप हमारे इस video पे नए हैं तो video के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अभी क्लिक कर लें और बगल में बन रहे बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें ताकि इसी प्रकार से ज्ञानवर्धक और हेल्थ से रिलेटेड मेरे चैनल पे आने वाली किसी भी video का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।